Good manners, हमेशा हमें अपने बच्चों को अच्छे विचार सिखाने चाहिए Good manners keep everybody around us happy They keep us happy too We should learn good manners हमेशा हमें good manners को हमेशा याद रखना चाहिए क्योंकि good manners हमेशा इनसान को अच्छे सिच्चा देते हैं और खुश रखते हैं तो इस पिच्चर के मादम से हम good manners को बता रहे हैं Say hello when you meet somebody जब हम किसी दो इंसान आपस में मिलते हैं तो hello बोलते हैं Say welcome to girls हमेशा अपने मेमानों का सावगत welcome कहके करना चाहिए ये भी good manners होता है Say I am sorry if you do something wrong with someone जब हमसे कोई गलती हो जाती है तो हमें sorry बोलना चाहिए Say please if you want something जब हमें किसी से कोई वस्तु लेनी होती है तो हमें please बोलना चाहिए ये एक good manner होता है Say thank you if someone gives you something जब हमें कोई भी कोई सामान देता है तो हमें thank you बोलना चाहिए इस पिच्चर में एक लड़का दूसरे लड़के को गिफ्ट दे रहा तो वो thank you बोलना चाहिए उसको Excuse me Say excuse me if you sneeze और कफ और need to use the restroom अगर हम किसी से कभी कोई बाचित कर रहे हैं और चानक से हमसे छीक या कासी आ जाती है तो हमें Excuse me कहके आराम करने के चले जाना चाहिए दूसरी जगा चले जाना तरहीं यह हमारे good manners होते हैं Hello, welcome, sorry, please, thank you, excuse me